Hello students, welcome to PVR study. तो साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि हर दिन आप देखते हैं शाम को आठ बजे से ये UP TET, C TET, super TET की क्लास, जो कि एक संयुक्त क्लास होती है, और ये जो मेन टारगेट होता है इसमें यूपी टेट का आपका होता है। तो अभी कुछ दिन पहले मैंने कुछ समय पहले ये क्लास स्टार्ट किया था, कुछ इशू आया था, अब चलो फिर सब कुछ ठीक है। इसका हमें वैल्यू फाइंड करना है, मान निकालना है। ये ऑप्शन दिए गए, इनमें से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। आज आपकी क्लास नंबर थर्टीन है। पूरा क्लास एंड तक देखना, सब समझ में आएगा, अच्छे से आएगा और बेहतरीन ढंग से आएगा। देखो, अगर आपको कैलकुलेशन आता है ना, फास्ट है, तो इसको हल करने में आप कुछ ही सेकंड के अंदर आंसर प्राप्त कर लेंगे। देखिए मैं कैसे करके आपको दिखाता हूँ। देखो ये माइनस लगा है, यहाँ पे भी माइनस लगा है। आप इसे सिंपल में आगे क्या कर सकते हो भाई, ये 2.5 ऐसे लिख के ये माइनस और ये ऊपर वाला ये वन, ये पूरा हो गया। इसको भी आप ऐसे लिख लोगे, देखो यहाँ पे प्लस है नीचे ना, प्लस है। जैसे ऐसे समझ लो, समझाने में टाइम ज़्यादा लगेगा। जैसे ये फोर माइनस अगर यहाँ पे बच्चा ये मान लो एट लिखा होता और नीचे अगर मान लो दो धन दो लिखा होता तो आप क्या करते बताओ, क्या करते आप भाई? सिंपल सी बात है, पहले हम दोनों इसको जोड़ते, ये चार हो जाता, चार से इसको दो को काट देते, सीधा हो जाता ना। पहले क्या करेंगे हम बताओ, ऐसी स्थिति में क्या करोगे आप, पहले ही तो करोगे ना। तो बस वैसे यहाँ पे हम करेंगे, पहले इनको जोड़ लेंगे। तो इनको जोड़ेंगे बच्चा तो ये हो जाएगा क्या, थ्री पॉइंट टू फाइव और माइनस, और ये टू पॉइंट फाइव वैसे ही रहेगा। इन दोनों को जोड़ोगे वन पॉइंट टू फाइव आएगा। यहाँ पे आप एक बात ध्यान दो, ऊपर जो मैंने नंबर लिखा वो क्या है उसको एक बार मिला लो, सब ठीक लिखा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप क्या करेंगे देखो ध्यान दो, ये इतना ठीक है, इसको मैंने दोनों को जोड़ लिया, ये थोड़ा सा सार्ट हो गया। अब हम एक काम कर सकते हैं, जैसे अगर इसको हम जोड़ लेते और इसको जोड़ करके हम चार लिख देते, समझाने के लिए बता रहा हूँ नीचे, तो हम चार से इसको काट सकते थे आठ को ना, क्योंकि भाई वो एक ही भिन्न है, कट सकता है ना। तो कुछ इसी तरह से आप क्या करोगे, ऊपर जो है इनको आप सिंप्लीफाई कर सकते हो। यानी आप ये है एक रुपया पच्चीस पैसा और ये है क्या, एक रुपया दो रुपया पचास पैसा। आपको पता है कि एक रुपया पच्चीस पैसा का दो गुना होता है दो रुपया पचास पैसा। आप करके देख लो, तो जब इसको काटोगे तो दो आएगा। सिंपल सी बात है, ये नीचे आपका हो जाएगा टू पॉइंट फाइव वैसे रहेगा माइनस, और ये आपका वन, और भैया ये बन जाएगा थ्री माइनस टू पॉइंट फाइव, और सॉरी दो ऊपर हो जाएगा ना। हम्म क्यों? क्योंकि कट जा रहा है ना नीचे से, ये ये नीचे से कट जा रहा है, ये माइनस का केवल शून्य बचेगा बस, क्या बचेगा, ओ सॉरी दो बचेगा। क्यों? अरे यार इससे कटा तो दो आया ना, तो ये दो बचा रहेगा। इसमें से अब आप दो घटाओगे, थ्री पॉइंट टू फाइव रहेगा ना ये, ठीक है। थ्री पॉइंट टू फाइव से आप इसको दो को क्या करोगे, सबट्रैक्ट कर लोगे, तो आपको पता है वन पॉइंट टू फाइव आएगा, यानी इसे दो दशमलव दो पाँच माइनस एक बटा वन पॉइंट टू फाइव आप लिख सकते हो। देखो इसके आगे मैं थोड़ा फास्ट आपको हल करके दिखा देता हूँ। नीचे आपका क्लियर दिख रहा है कि नहीं, थोड़ा सा काट रहा है क्या? नहीं कट रहा है, नीचे कट रहा है ना, ठीक है। मैं आगे लिखूंगा, आप ध्यान दो आप लोग।
इधर साइड में देखो नीचे दो अंक पे दशमलव है ना, हम इसको दशमलव नीचे से हटा के ऊपर दो जीरो बढ़ा सकते हैं। अगर आपको बेसिक आता है तो आप सीख गए होंगे कैसे हुआ। तो भाई ये 2.5 माइनस ये ऊपर 100 अपान ये 125 हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, मैंने नीचे से दशमलव हटा दिया, ऊपर शून्य बढ़ा दिया। अब अगर आप एक बात को ध्यान दो तो आपको यहाँ पे एक चीज़ क्लियर हो रहा होगा, वो देखो क्या है इधर साइड में, ये 2.5 ऐसे रहने दो, इसको अगर आप भाग दोगे तो पाँच चार बटा पाँच आएगा, और जब चार में पाँच का भाग करोगे तो जीरो पॉइंट एट आएगा। भैया ये ढाई रुपया में से अस्सी पैसा घटाओगे बाबू तो एक रुपया सत्तर पैसा आएगा। <clears throat> ऑप्शन नंबर बी राइट। देखो कितना इजी है ना, सिंपल है ना। ये थोड़ा सा इधर उधर हो रहा होगा, आ, उसके लिए आप बिल्कुल टेंशन मत लेना, नाराज़ मत होना। चलो अगले सवाल की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसको जल्दी से लिख लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जल्दी करिए, नोट करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसको फास्ट नोट करिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने आ चुका है, बहुत ही सुंदर सा सवाल है ये। क्या कहता है कि 2.6 point six into zero point nine one का जो मल्टीपल होगा वो क्या होगा। ऑप्शन आपके सामने ऐसे आ जाएंगे एग्जाम में, आप इसमें देख के हैरान हो जाओगे। इसलिए मैंने आपको कहा था कि भैया वर्ग याद कर लो, स्क्वायर याद कर लो, ये सब मैंने आपको याद करवाया था। ये सब चीज़ें आपके लिए यहाँ पे हेल्पफुल होती। कैसे, देखो वर्ग स्क्वायर अगर आप याद करोगे तो लगभग आपको ढेर सारे कैलकुलेशन के जो है क्वेश्चन बहुत शॉर्टकट में हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पे तो कैलकुलेशन लगेगा नहीं। इसको हल करने का एक आसान तरीका है कि आपका कैलकुलेशन फास्ट होना चाहिए। जैसे छब्बीस से कम यहाँ पे क्या होता है, छब्बीस के छः है ना, ये चीज़ आप जानते हो। ऐसे करके आप डायरेक्टली इसका मल्टीपल भी कर सकते हो। छब्बीस का नौ में गुणा करोगे और फिर जो हासिल आएगा कितना, दो ना, उसको जोड़ोगे बच्चा तो ये हो जाएगा दो सौ छत्तीस, यानी छब्बीस नवैया कितना होता है दो सौ चौंतीस ना, टू थर्टी फोर। आपको टेबल वगैरह आने चाहिए, फैक्टर आने चाहिए। दो अंक पे यहाँ दशमलव, एक अंक पर यहाँ पर टोटल तीन अंक पे दशमलव लग जाएगा। ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। <clears throat> यूपीटेट की परीक्षा में पूछा गया ये सवाल है, लेकिन थोड़ा सा आपका कैलकुलेशन फास्ट होना चाहिए, ठीक है, है ना। कितना सिंपल सा ये। इसका हल करने का एक और मेथड है, मैं वो भी बता दे रहा हूँ थोड़ा डिस्क्राइब करके, नहीं तो आप लोग कहोगे ये तो टेबल वेबल हमें आता नहीं है, इतना लंबा सा कैसे कर दिए जल्दी से। आ, देखो सबसे बड़ी बात तो आपको बेसिक math आनी चाहिए, जिसमें आपका ये सब फास्ट होता है बेसिक में, तब आप इसको कर ले जाओगे। दूसरा तरीका ये है भाई साहब कि आप इसे ऐसे उतार लो जैसे भी है ये, ये जैसे भी है इनको ऐसे लिख लो। इनको आप छब्बीस बटा दस लिख सकते हो, इनको आप लिख सकते हो बाबू ये इतना कैसे लिख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे टू अंक पे जो है डेसिमल है, नीचे टू जीरो वन पे है तो वन जीरो, ये ठीक है, इसमें कोई लफड़ा नहीं है। अब तो आपको गुणा करना ही पड़ेगा वैसे भी, इससे तो छूटना मतलब आसान नहीं है। तो छब्बीस इक्कम छब्बीस और छब्बीस नवैया दो सौ चौंतीस और दो छत्तीस, दो सौ छत्तीस, ये नीचे हो जाएगा वन थाउजेंड। फाइनल में आंसर आपका वही आएगा। ये मैंने आपका डिस्क्राइब कर दिया भले, लेकिन आंसर थोड़ी बदलेगा, आंसर तो वही आएगा ना। नोट कर लीजिए जल्दी से, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और जो बच्चे PVR study ऐप में कोर्स लिए हैं वो रेगुलर देखें। बहुत से बच्चों की शिकायत आती कोर्स पूरा नहीं कर पाते वो, और फिर ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है। अगर आपने इस वीडियो को ऐप में मतलब लिया है, आपने कोर्स लिया है PVR study ऐप में, तो आपको पूरा कोर्स एक साथ मिल गया होगा और आप आसानी से सारा कोर्स देख सकते हैं। एक दिन में आप पाँच घंटे भी पढ़ सकते हैं, चार घंटे भी पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आप इसे यूट्यूब पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो फिर आपके लिए लिमिटेड टाइम होगा, छोटी क्लास होगी। ऊपर दिए गए नंबर पर संपर्क करें, PVR study ऐप Download करें और तुरंत पूरा कोर्स पाएँ एक साथ। अगले सवाल की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं, कहीं मत जाना। देखिए अब आगे क्या करोगे, ध्यान दीजिए। यहाँ पर भैया ये कह रहा कि प्रश्न चिन्ह की जगह पे क्या होगा, क्वेश्चन मार्क लगा इसकी जगह पे आपसे पूछ रहा क्या आएगा। बहुत ही सिंपल सा है, ऑप्शन नंबर आपके सामने है यहाँ पर। आ, देखो ये ऑप्शन सोलह है, बारह है, अठारह है और ये ग्यारह है। इसी में से एक ऑप्शन आएगा, बहुत ही सिंपल है। आ, देखो कैसे आएगा, आप इस बात को ध्यान दो। इसमें एक ऑप्शन है नॉन ऑफ these. चलिए मैं भी हल करके आपको दिखा देता हूँ, बहुत ही सिंपल सा है। कैसे करोगे देखो, आपको बेसिक math तो आती होगी भाई, बेसिक आती तभी कंपटीशन पढ़ रहे हो। ये क्वेश्चन मार्क है ना, हम मान लेंगे क्वेश्चन मार्क की जगह पे आ, माना क्या है, क्योंकि हमें यहाँ पर आपको बेसिक हल करके दिखाना नहीं है, हमें केवल आंसर निकालना है, है ना। तो हम क्वेश्चन मार्क की जगह पे यक्स मान लेंगे, तो यक्स मान लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा टू एट, ये डिवाइड बाई यक्स, ठीक है। इसको हम मान सकते हैं कुछ भी जिससे कि हमारे लिए लिखना आसान हो जाए, equal to upon one. Final में इसे हम लिख सकते हैं ये two eight equal three point six into two point two into ये यक्स और ये टू, ये सबका हम एक में गुणा कर सकते हैं, है ना, कर सकते हैं ना। बेसिक math आपको आती है, इसको जब आप भाग करोगे तो ये पलट जाएगा, गुणा का चिन्ह लगाओगे पलट जाएगा, इसके बाद इसके साथ गुणा हो जाएगा। यहाँ से फाइनल में बच्चा जब यक्स निकालोगे बाबू तो कितना आएगा, ये देखो नीचे दिख रहा नहीं दिख रहा होगा तभी मैं दिखा दूंगा, टेंशन मत लेना। यक्स का वैल्यू निकालोगे ये सब नीचे आ जाएंगे इसके, three point six into zero point two into two और इक्वल यक्स हो जाएगा। इसका आप फाइनल में मल्टीपल कर लोगे पूरा कंप्लीटली, आपको मल्टीपल करना आता है, बहुत ही आसान है। आ, देखो सिंपल है एकदम। आ, मैं इसके अंदर में हल कर देता हूँ यार, ये सिंपल सा है, ये सेवनटीन पॉइंट टू एट है और ये सब का गुणा करोगे दो दूना चार, छत्तीस का चार में करोगे चार छंग चौबीस, चार तीन बारह दो चौदह, ये हो जाएगा बच्चा एक सौ चौवालीस। अगर दशमलव की बात करें, एक अंक पर यहाँ है, एक अंक पर यहाँ है, फाइनल में दो अंक पर दशमलव लगेगा, ये इतना हो जाएगा। आप देखो दोनों में दशमलव बराबर बराबर अंक पे हैं, दशमलव हम हटा सकते हैं। हमने आपको वर्ग और क्यूब पढ़ाया है, बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस होता है, बारह का क्यूब सत्रह सौ अट्ठाईस होता है। यानी ऊपर वाले का मतलब है बच्चा कि ये twelve into twelve into twelve लिखा है, नीचे वाले का मतलब है ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व लिखा है। ये तो मैंने आपको याद करवाया था। दो बारह से दो बारह ये कट जाएगा, एक बारह अकेला बचेगा बेचारा चुप्पा सा, ये ट्वेल्व इसका आंसर हो जाएगा, है ना, कितना सिंपल सा।
देखो जिनको बेसिक नहीं आती भाई कमेंट करके बताना बच्चा, बेसिक math अगर आएगी तो ये कर ले जाओगे, बेसिक नहीं आएगी तो ये नहीं समझ में आएगा, ये इधर ही काहे कर दिया, उधर ही काहे कर दिया, कैसे काट दिया, ये सब जीरो लेवल में सिखाते हैं। अगर जीरो लेवल math नहीं आती नंबर पर संपर्क करिए, कमेंट करिए, हम आपको जीरो लेवल कोर्स अलग से देंगे, बेहतरीन तरीके से आप math सीख पाओगे। अगर math में कुछ भी नहीं आता बिल्कुल टेंशन मत लेना, आप बेसिक math से ज्वाइन करोगे ये सब आपको आ जाएगा। चलिए देखते हैं आगे, ध्यान दीजिएगा, क्लास में पूरा रहिएगा, जाइएगा मत। तो स्टूडेंट्स आज की क्लास जो है थोड़ा छोटी रहेगी, हमारी बिल्कुल भरसक पूरी कोशिश है, हम आपके लिए बड़ी बड़ी क्लास लाएंगे। एक एक क्लास में आपको दस दस बीस बीस क्वेश्चन करवाएंगे, जैसे अभी चार पांच क्वेश्चन तीन क्वेश्चन आप देखते हो, बिल्कुल टेंशन मत लेना। तो ये क्लास यहीं पे एंड करते हैं। अगर आप PVRstudy ऐप में कोर्स देख रहे हैं तो आपका क्लास एंड नहीं होगा, अभी अगला भी आपका क्लास आगे चलता रहेगा। अगर आपने डेमो देखा है तो भैया डेमो वालों का बंद होता है, फिर अगली क्लास उनको अगले दिन मिलेगी, लेकिन ऐप वालों को नॉन स्टॉप क्लास मिलेगी।